सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए।
Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम gota patti का एक न्यू डिज़ाइन बनाएंगे, जिसके लिए देखिए मैंने ये बॉटम का जो क्लॉथ है मैंने kurti पे यूज़ करूँगी मैं। तो इसके लिए मैंने ये कटिंग कर ली है इसकी और मैंने इसे पेस्टिंग बुकरम से चिपका लिया है। ठीक है, तो इस तरीके से हमें चिपकाना है पेस्टिंग बुकरम से। और अगर आपने मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिए ज़रूर। तो मैंने देखिए ये इसकी लेंथ मैंने रखी है, यहाँ से देखिए मैंने 17 इंच की इसकी लेंथ रखी है, आप चाहे तो 18 भी रख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने 17 इंच लेंथ रखी है और इसकी चौड़ाई मैंने 8 इंच की रखी है। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं ऊपर नेक इसी में बनाऊंगी इसलिए मैंने 8 इंच पर रखा है इसे चौड़ाई इसकी। और ये मैंने सैटिन कपड़ा है तो इसके लिए मैंने इसे साइड से फोल्ड करके एक सिलाई लगा दी है, क्योंकि इसके तार निकलते हैं तो फिनिशिंग हमारी अच्छी आए, इसलिए मैंने ये देखिए यहाँ पर सिलाई लगा दी है इसे तीनों साइड। ठीक है, ऊपर से तो हम gota patti यूज़ करेंगे इसे छोटी सी, इसलिए मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। तो ये नज़र तो नहीं आएगा हमारी जो सिलाई है। तो ये देखिए कॉर्नर्स नीचे से आप जैसा भी शेप चाहे दे सकते हैं, चाहे आप बॉक्स रखिए या फिर न, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है। अब हम इस पर gota patti का जो है मार्किंग करेंगे सबसे पहले इस पर, उसके बाद में हम gota patti इस पर स्टिच करेंगे। तो मार्किंग के लिए हम जैसा भी डिज़ाइन हम बना रहे हैं उस तरीके से हमें मार्क करना है इस पर। तो बिल्कुल बीच में फ्रंट में एक हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक यहाँ से इसे फोल्ड करके एक स्ट्रेट लाइन हम, ये देखिए इस तरीके से हमारी एक स्ट्रेट लाइन आ गई। यहाँ से हम एक स्केल से स्ट्रेट कर लेंगे इस लाइन को। अब यहाँ से जो नीचे ट्रायंगल शेप है वहाँ से ही मैं इसे लाइंस बनाऊंगी। ठीक है, तो यहाँ कॉर्नर से रखूँगी मैं और यहाँ से जितना ये देखिए ये जो शेप है हमारा इस तरीके से आएगा। ठीक है, तो 1-1 इंच चाहे तो 1-1 इंच आप रख सकते हैं या फिर 1.5 इंच भी आप गैप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 1-1 इंच पर ही गैप दे रही हूँ अंदाजे से, आप चाहे तो मेजरमेंट के हिसाब से भी ले सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा पूरा ऊपर तक ऐसे ही शेप आना है। तो ये देखिए ये लीफ की तरह हमारा जो शेप है अंदर का उस तरीके से आ गया है। तो अब हम इस पर gota patti यूज़ करेंगे। आप चाहे तो दूसरा भी डिज़ाइन इस पर ड्रॉ कर सकते हैं।
अब ये देखिए, ये बिल्कुल बारीक gota patti है, तो इस पट्टी को हम इस तरीके से पूरा लगाएंगे तो बहुत ईज़िली आपको मार्केट में मिल जाएगी ये। तो मैं यहाँ से नीचे से स्टार्ट करूँगी लगाना, यहाँ से यहाँ कॉर्नर से हम इसे पलट लेंगे, इस तरीके से पलट लेंगे कॉर्नर पे, और डायरेक्ट दूसरी जगह जो हम दूसरी ड्रॉ किए हैं दूसरी साइड में हम इस तरीके से उसे ले लेंगे। यहाँ से कट कर देना है हमें इसे। अब इसी तरीके से हम जितने भी हमारे लाइन्स है ऊपर हम इसी तरीके से लगाते जाएंगे। कॉर्नर से हमें सिर्फ पलटना है इसे। तो ये देखिए, इस तरीके से दो हमारे लाइंस कंप्लीट हो गए हैं। इसी तरीके से पूरे हमें बनाने हैं। तो ये देखिए, मैंने ये कंप्लीट कर लिया है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है ये। अब हम इसे जो साइड में हम पाइपिंग देंगे, तो आप चाहे तो gota patti की ही, जिसमें थोड़ी बड़ी gota patti आती है उसकी भी आप पाइपिंग देख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर कुर्ती का कपड़ा यूज़ करूँगी क्योंकि फिनिशिंग हमारी अच्छी आए इसलिए मैं पाइपिंग दे रही हूँ। अब ये देखिए, मैंने स्टिच कर लिया। अब इसे पलट कर हम एक और स्टिच कर देंगे। कपड़े और पाइपिंग के दरमियान में हम स्टिच करेंगे इसे। तो ये देखिए, मैंने पाइपिंग लगा दी है। अब इसे हम अच्छे से प्रेस करके उस पर हम gota patti, ये देखिए मैंने एक और gota patti की लेस यूज़ करी है, यहाँ पर लगाऊंगी मैं। तो सिर्फ हमें ऊपर का जो ट्रायंगल शेप है वो दिखना है, तो इसलिए मैं नीचे लेस ले लूँगी और ये साइड से ये देखिए इस तरीके से नज़र आएगी। तो ये देखिए इस तरीके से लग रही है ये, और ये कुर्ती पे लगाने के बाद और भी खूबसूरत लगेगी। तो इसे हम प्रेस कर लेते हैं और इस पर कुर्ती पर लगाते हैं ये। तो देखिए हमारी ये कुर्ती है, फ्रंट साइड है, बीच में हमने प्रेस की मदद से सल बिठा ली है पूरी, ठीक है। और ये सल को ये सिलाई पे हम बराबर स्टिच करेंगे। बीच में जो हम एक कच्ची सिलाई लगाएंगे जो ड्रॉ की है हमने।
तो यहाँ से हम कच्ची सिलाई लगाएंगे, बिल्कुल बीच में सेंटर में हमारा आना चाहिए सिलाई। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर बराबर सेंटर में एक सिलाई लगा दी है, ठीक है। अब मैं साइड से एक और सिलाई लगा दूँगी जो बारीक टाके से लगाऊंगी। तो देखिए ये हमारा पैटर्न इस पर आ गया है, ठीक है, इस तरीके से। अब हम जो भी शेप नेक का दे रहे हैं वो हिसाब से हमें नेक लगाना है, नेक बिठाना है इस पर। जैसा भी आप चाहे राउंड या फिर जैसा भी शेप आप चाहते हैं वैसा आप रख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इस शेप का नेक बनाया है। हाँ, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है देखिए ये, और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा नेक रेडी हुआ है। अब आप चाहे तो इसमें स्टोन्स वगैरह भी चिपका सकते हैं लाइंस में। तो मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you for watching.
और neck design से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए ये वाली वीडियो पर क्लिक कीजिए।